हेई गाईज वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल मैं स्तुति गुपता आज आपके सामने एक और नया वीडियो लेकर आई हूँ मेरा टॉपिक है आज का क्रैक हिल्स मेरे साथ एक साल से बहुत बड़ी प्रॉब्रम थी कि मेरी एडियां बहुत बुरी तरफ पड़ चुकी थी और सही नहीं हो ली थी मैंने काफी मार्केट का प्रोडक्ट यूज किये बट मुझे कोई आराम नहीं मिला काफी लोगो ने घरेलू नुसके बताए बट मुझे को मेरी आज एडियां एकदम स्वस्त हैं और एकदम स्मूथ और नीट हैं आज मैंने सोचा आपके सामने यह सेर करूं अपनी इस वीडियो के साहरे से चलिए मैं आपको बताती हूं हाँ तो मैं यहां पर एक लेती हूं बावल बावल में दो इस्पून नारियल ओयल कोकुनट और टूसपून नारियल ओयल और उसके बाद इसमें डाले में हम टूसपून ऐलूवेरा जैल यह मेरा homemade aloe vera gel है और अगर आप चाहें तो आप market का भी यूज कर सकते हैं बट यह मैंने अपने घर पर बनाया है और इसमें मैं जब बनाती हूं तब इसमें गुलाब जल भी add कर देते हूं तो आप चाहें तो आप market का भी ले सकते हैं और घर का भी ले सकते हैं अब इसमें हम थोड़ी सी लेंगे वैशलीन petroleum jelly यह बहुत अच्छा काम करती है हमारी hills को भरने के लिए तो बन स्पून petroleum jelly लेंगे और इसमें डाल देंगे अब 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 only half spoon honey डालना है only half spoon और इसमें एक vitamin E का capsule जो आता है वो निकालके और इसमें add कर लेते हैं यह निकालके एक capsule vitamin E का oil डालते हैं और यह friends मैंने खुट try किया है तो मुझे पता है कि मेरे लिए यह बहुत फायदिमंद हुआ था क्योंकि मैं बहुत ही परेशान थी मैंने बहुत लोगों से पता किया कि मुझे क्या करना चाहिए वर्ट मैंने बहुत चीज़ें कोई डिफ्रेंस कि आप तो मेरे पैर कभी सही नहीं होंगे यह ट्राइ करने के बार मेरे पैर अब मैं आपको बताती हूं यह आपको जब तक मिलाना है जब तक मिलाना है जब तक इसकी जैल जैसी कंसिस्टेंसी अब यह तीनों डीप मोस्टराइजर का काम करते हैं जब तक चलाएंगे जैल जैसा ना हो जाए देखेंगे फृंड इसकी कंसिस्टेंसी मिलने लगी है और यह जैल की तरह होता जा रहा है यह मेरा खुद का ट्राइ टेस्टेड है इसलिए मैं आज आपनों के साथ ही सेयर कर रही हूं बहुत ही अच्छा डीप मॉस्टराइजर बनके त्यार होता है पैर फटे हुए होते हैं पैर सारे एक्टम क्लियर अच्छे हो जाते हैं मैंना बहुत सारी चीज़ें मार्केट में आवेलेवल हैं मैंने काफी कुछ ट्राइब किया बट वह बात नहीं आई अब आप इसको किसी भी यह मिला के अब इसको आप लेंगे और किसी भी छोटे से जार में मिला हो गया और इसको आप फ्रिज में रख देजिए और अब यह जमके ऐसा हो चुका है अब इसको मैं किसी भी छोटी सी डिब्बी ले ली और जैसे यह है तो इसमें इसको भरकर यू रख देते हैं अब यह जब हमारा यह भरकर रख रहेगा फिर हमारा यह ऐसा ही रहेगा आप इसको नौर्मल टैम्परेचर पर रूम टैम्पर डिब मॉस्टराइजर क्रीम बनके रेडी हो गई अब इसको मैं आपको बताती हूं कि इसको आपको यूज कैसे करना है यूज करने के लिए अब इसको अपने पैरों पर देखे फ्रेंट्स मेरे पैर एकतम स्मूथ औड नीट अंड क्लीन है यह मेरे पैर इसी क्रीम से हु कि इसको लगाना क्या से इसको थो यू लaters रात ने से पहले सूने से पहले इसको लागा & आइडीों पर शुभाणा कर आप दो जब आप सुखर उछेंगे करना ही होगा ता आप देखेंगे एक महीने में ये आपकी एडियों को एकदम perfect and neat and fine कर देगा अगर आपको मेरा वीडियो ये पसंद आ रहा है तो प्लीज इसको try ज़रूर करके देखिए क्योंकि मैंने खुद इसको try किया है ये ता मेरा आज का नया वीडियो और आप भी इ क्योंकि मैंने इसको try किया है अगर आपको इससे आराम मिले तो प्लीज कमेंट कीजिए और लाइक कर देना subscribe कर देना stay healthy stay home till then bye bye